अब मैं आपको olden days में जैसे cooking होती थी वो तब vessels वगरा नहीं थे एक मिटी के pot में किया जाता था cooking तो मैंने इसको utensils तो steel का ले लिया है पर ये लखडियां डाल दी है और इसमें मैं ये pineapple leaf से इत vessel बना दिया है ये अब पानी heat हो रहा है नीचे मैंने पानी रख दिया है ये heat होगा तो पतिया इदम नरम हो जाएंगे मैंने इसको चटाई के तरह बना के फिर उसके बाद एक उपनिक शे करके इसके बाद इसके बना दिया है pot वैसे इसकी cooking तो आख जलाके नीचे इसके direct रखके भी हो जाती पर मेरे पास ये स्विधानी होने से मैंने गैस कस्तेमाद किया है इसके लिए फिर मैंने पास्ता रखा है बॉल करके और इसमें थोड़ा सो ऑईल मिलाया है नमक डालके बाद के अधा और ये सिसमी सी ये ये सीध है संफ्लक सीध गलतिल ये पापाया मैंने इसको ग्रेट कर लिया है ये पुली मिन्स ये खटी होती है यहाँ कीमली कही जाती साउट की मैंने टर्मरिक लीफ और यहां के लैमन लीफ यह साइज की है यह और एक सुगंधी नाम का पत्ता आता है जिसमें बहुत सुंदर स्मेल होती ही चाय वगरा में भी यूज कर सकते हैं और देन इसकी लीफ लिया है यह हमारी अध्रग यह है टर्मरिक लीफ यह एक वराइटी की पुली कही जाती है तर्मिन मींस खटा है यह और देखे यह मैंने थोड़ी से स्लिट करके लान मिर्च ले ली है कलर के लिए और इसमें यह जम्स निकले हुए जम्स के वाले लिया है इसमें देखे यह जड़के सही ताजे लहसूं और यह सुगंधी के पत्ते हैं और यह प्याज मैंने इसको कट कर लिया है थोड़े बड़े बड़े किया है यह है नटमेग और यह उसके ऊपर की चावीतरी देखे आप लगों नहीं फल नहीं यह निकल जाता है तो यह चावीतरी हो जाती और यह नटमेग इसके ऊपर का जो फल है यह खथता है खथते के लिए मैं इस्तिमाल करऊंगी इसमें मैंने थोड़ी सी ड्रॉमिस्टिक लीफ्स भी यूज की है और इसके हलदी के पत्ते के को भी डाला है और जिंजर के पत्ते को भी यूज की है इसके लिए मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया देखिए अब दोस्तों मैं ये गरम हो रहा है गरम होने के बाद मैं इसको ढखूंगी वैसा से ताकि ये थोड़ा नरम हो जाए उसमें भाब बन जाए फिर मैं लेयर्स में इसको डालूंगी अब मेरे पास है लोवया बीन्स और मुद्ग सप्राूट्स सफेज चने के चने चने लाल चने स्प्राउट्स सारे स्प्राउट्स हैं सब मेरे पास और मेरे मसाले तयार हैं, जिसमें हैं हल्दी, गरम मसाले, अजवाई, थोड़ा सा पैपर साल्ट, वैसे मैं ताजे चीली फ्लेक्स, ताजे यूज करूँगी पैपर, देखें, अब मेरा पानी बॉल हो रहा है, मैं इसमें stepwise करूँगी, यह मेरा पास्ता, मेंली ओयल फ्री होगा, और इसको मैं सारी चीज़ें यूज कर रही हैं, cancer patients और, then diabetic patients के लिए, देखें, मैंने इसको फेला लिया है, इस तरह, फिर मैं इस पे थोड़ा सा नमक डालूँगी, क्योंकि नमक नहीं मिला है, हलका सा पेपर, layers में डालेंगे, देखें, then sprouts, then फिर पापाया है, sprouts और पापाया वेश्ट डाला है, तो फिर मैं ये मसाले थोड़े से गरम, थोड़ी नमक, थोड़ा सा मिर्च, और ये पेस्ट भी यूज करते रही हूं, जिसमें मैंने सेसमी सीड और थोड़ा सा ओयल मिक्स किया है, एक बूंद, क्योंकि सेसमी सीड में खुद अपना और है, इसको बॉयलो नहीं दीजे, अब मैं काथ रही हूं, ये फ़ल, ये अम रंगया कहा जाता है, ये खटा होगा, मैं इसको डाल दूंगी, देन मैं ये लहसुं की जड़ें, साफ से अच्छे से दूल लेजिए, और एक दम बारीक इसके अभी अंकुर निकले ही थे इसके पत्ते, और इसमें लहसुं, तोड़के हाँ से, फिर मैं इसमें यूज करूंडी थोड़ी सी प्याज, देन फिर नमक, स्लिट कर देंगे थोड़ा सा मूँ, लाल मिर्च, काली मिर्च का पाउडर, बहुत कम-कम डालते जाएंगे, अब मैं इसमें डालूंगी पास्ता, पड़ूंडी में तो य झावदी के के लागा जोड़ी, जफे लिएस पिर गूंडी थोड़ी तो फिर स्पेरकोंडी चा पास्तोर नमक, और ये लीफ्स पूरी डाल दूँगे इसके उबर, चाहें तो इसमें बाद में हम मिक्स कर लेंगे या नहीं, चाहें तो कोई मिक्स करने की जरूर नहीं, ये खुद इसकी स्मेल अपने आप पहुचाएगे मादर, फिर मैं डाल दे रहे हूं ये बाद, थोड़ा सा मैं नटमेक का कवर भी उपर से काटके डाल दूँगे, इसकी स्मेल भी बहुर शार्प होगी, और थोड़ी से खटास भी लाएगा, ये मैंने यूज कर दिया, ये पूरा मैं कम्लेट पास्ता ये उसका तूँगे, इसपे, देन बारे बारे नमख भी डालेंगे, क्योंकि मैंने पाइन पेस्ट में नमख नहीं डाला, पेस्ट में बेलकुल नहीं डालना था, इसका सल्फ ओयल है, तो मैंने इसमें सिर्फ पानी में ला लिया है, थोड़ा सा गिला करने के लिए, यह हमारे शुगर और कैसर पेशिंट्स के लिए, हारबल पास्ता है, हारबल प्रांट से नाश्ता बना हुआ है पूरा, यह आप देली मॉनिंग में कोई भी बच्चों को दे सकते हैं, बड़े बुढ़े हैं, यह इंदो हैं, और यह थोड़ी सी पुली है, क्यूंकि मैं साउट के बगीचे में गई थी, तो हरबल प्लांट में मुझे जो दिखा, वो मैंने नेम पूछा, उसके यूसर पूछा, मैं ले देनी से, और मैं सिर्फ धबके रख दूगी, धबने के लिए मैंने बतन यह यूसकिया, दिखे, अब यह हो गया, अभी पांच मिन्ट तेज आज पे, नीचे से भाग लेके इसको पका देगा, सर्थ पांच मिन्ट, रिखिए, अब हमारा पूरा बॉल होके तयार हो गया, यह टोटर पूरा नास्ता पांच मिन्ट के अंदर बन जाता है, अब आपका, यह पेशेंट्स जो भी हो, कैंसर पेशेंट्स हो, क्योंकि इसमें नीथी कुछ नहीं यूज है, कैंसर पेशेंट्स के लिए, और मेंली मदूनेह बीमारी, जो डियबेटिक पेशेंट्स हैं, हाई बीपी, क्योंकि और वेगरा यूज नहीं हो, बहुँ अब कमते हैं, मैंने सेंधा नमक का यूज किया है, पौडर का, अब आपका, मल्टी स्टेन पास्ता, इन आयूरवेदिक स्टाइल तयार है.